नमस्कार दोस्तों, UNIQUE म्हाराहरियाणा में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपके लिए एक new update लेके आए हैं, एक new notice लेके आए हैं। इस नोटिस का सब्जेक्ट रहेगा common exam for direct recruitment and service rules of group C post. C post के लिए कॉमन एग्ज़ाम होगा। दोस्तों, ये एचएससी की बहुत बड़ी कामयाबी है कि एचएससी ने अब कॉमन एग्ज़ाम कर दिया है। ये अभी सी ग्रुप के लिए किया है और आने वाले वक्त में ये सभी एग्ज़ाम्स कॉमन एग्ज़ाम्स में बदल जाएगा। जो कॉमन एग्ज़ाम पास करो और नौकरी पाओ। दोस्तों, फर्स्ट पॉइंट में रहेगा कि जो भी ग्रुप सी की पोस्ट आई थी उसके लिए कॉमन एग्ज़ाम कर दिया है, उसकी अब बहुत तैयारी चल रही है। और सेकंड पॉइंट में बोला कि a meeting in this regard shall be held under the chairmanship of principal secretary of government Haryana general administration department in his room number 67। तो दोस्तों, इसमें बोला है कि जो ये नोटिस है इसकी कॉपी भेज दी गई है, सॉफ्ट कॉपी भेज दी गई है, फील्ड ऑफ परफॉर्म जो सुपरिटेंडेंट है उसके सिग्नेचर है इस पर, ये ओरिजिनल नोटिस है। और दोस्तों, जो ग्रुप सी की पोस्ट आई हुई थी उसके लिए कॉमन एग्जाम कर दिया गया। ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। और उसकी, उसका टेस्ट लिया जाएगा, मतलब उसका एग्ज़ाम लिया जाएगा और वो कॉमन एग्ज़ाम होगा। कॉमन एग्ज़ाम्स पास करो और नौकरी पाओ। पहले अलग अलग एग्ज़ाम्स होते थे, अब एक कॉमन एग्ज़ाम्स होगा, उसको पास करो और नौकरी पाओ। दोस्तों, ये सेक्रेटरी है जो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के है, उसके सिग्नेचर है जो कि सतबीर है। और जो इस एग्ज़ाम्स को पास करेगा उसको नौकरी मिल जाएगी, मेरिट लिस्ट पे इसका सिलेक्शन होगा। और आज हम इसके जो ये पोस्ट आई थी इसके बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन सी पोस्ट आई थी और कब आई थी, किस डेट को आई थी। अगर आपको हमारी जो न्यूज़ अच्छी लगती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें। हम आपको पल पल की इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं। दोस्तों, ये एक अच्छी खबर है सभी एचएससी के परीक्षार्थियों के लिए। और ये पोस्ट सी की जैसे डिपार्टमेंट था तो इसके लिए नेम ऑफ डिपार्टमेंट जैसे बोर्ड कोई भी लगा लीजिए। और सेकंड रहेगा normalisation of post of group C, group C के लिए। और पे स्केल रहेगा इसका लेवल टू का, इसका लेवल टू का रहेगा। और ये जो वैकेंसीज थी दस थी और दस इसमें थी फॉर एग्जांपल। और ये क्वालिफिकेशन का आगे मोड है, क्वालिफिकेशन के बाद नंबर ऑफ पोस्ट्स है, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है टू टू। और जैसे कि पे स्केल इसका रहेगा लेवल टू का। दोस्तों, जैसे एचएससी ने क्लर्क की भी पोस्ट निकाली थी, उसका भी एग्ज़ाम हो चुका है, उसका भी रिजल्ट दो महीने बाद आएगा। ये एक इन्फॉर्मेशन अच्छी है। और अगर हमारी जो न्यूज़ है, हमारी जो अपडेट रहती है, अगर वो आपको अच्छी लगती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें। और अगर आप जिस पॉइंट से आप वीडियो बनवाना चाहते हो तो हम हमारे वीडियो पर कमेंट करें और इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।